तो hello guys welcome back to R S D TV तो आपको पता है कि The Flash का ट्रेलर आ चुका है जो कि बहुत ही दमदार है और इसमें कुछ कुछ अनोखे चीज़ दिखाई गई है जो कि मेरे को काफ़ी मज़ा आया देख के। मैं सब कुछ बताऊँगा इसमें और आपको एक और डिटेल देता हूँ मैं कि इसमें पुराने वाले batman भैया दिख रहे हैं और जो कि बहुत ही बड़े सीन के लिए हैं। पुराने वाले batman भैया मतलब पुराने जमाने वाले 1982 1986 इतने पुराने वाले। और ये टाइम ट्रेवल पे बनाया है, मल्टी यूनिवर्सल ट्रिप पे बनाया है और इसमें टाइमलाइन के साथ खेल करेंगे हमारे बैरी भैया। तो सब कुछ बताऊँगा मैं, बने रहे मेरे वीडियो में, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो इसमें बात करते हैं बैरी भैया करना क्या चाहते हैं। बैरी भैया जाते हैं ben Affleck वाले batman इसमें, हाँ ben Affleck वाले batman भी हैं। तो ben Affleck वाले batman के पास जाते हैं और बोलते हैं कि भैया जी मैं तो टाइम ट्रेवल करना चाहता हूँ पास्ट में और मैं ट्रेवल करूँगा और सब चीजें ठीक करूँगा। तो वो ben Affleck वाले भैया बोलते हैं तुम पगलाए गए हो क्या, दिमाग सठियाए गया है क्या तुम्हारा, पागल मत बनो, अगर टाइम के साथ खेलोगे तो तुम्हारा भी बैंड बजेगा और टाइम के साथ खेलोगे तो तुम्हारे साथ भी टाइम खेलेगा, जो कि एकदम सही बात भी है भाई ben Affleck भैया की, कि टाइम के साथ खेलोगे तो तुम्हारे साथ खेल तो होगा, जो कि होता भी है। तो लेकिन बैरी भैया बोलते हैं ना ना भैया तुम्हारी बात हम क्यों माने, हाँ क्यों माने, नहीं मानेंगे हम तो, हमको तो अपने फैमिली को बचाना है और फैमिली से बड़ा कुछ नहीं होता है, तुम्हारा बाहर दिया भाड़ में, मेरे को तो बचाना है। तो वो भैया करते हैं ट्रेवल और टाइम ट्रेवल करते हैं, कैसे करते हैं आपको पता होगा। अगर आप पास्ट आप देख रहे होगे, डीसी कॉमिक का देख रहे होगे, तो अब बैरी भैया जो है वो स्पीड, उनका speed flash of course speed है, तो वो इतना स्पीड चलते हैं कि वो टाइम ट्रेवल कर जाते हैं और टाइम ट्रेवल करने की कोशिश करते हैं वो पास्ट में। तो पास्ट में जब ट्रेवल करते हैं तो उनको समझ में आता है कि ओ भैया मैंने सही में बहुत बड़ा गलती काम कर दिया ना मान के, मैंने पूरा टाइम लाइन को तोड़ दिया, मैंने जो टाइम चल रहा था, टाइम का फ्लो चल रहा था, उसको पूरा तरह से बर्बाद कर दिया। अब क्या करूं, अब क्या करना है, अब तो बर्बाद हो गया। और सबसे बड़ी बात कि ये जो नया यूनिवर्स था, नया टाइमलाइन था पास्ट में गया, तो वहां पे वो देखे कि टाइम तो उनका बिगड़ ही रहा है, टाइमलाइन तो बिगड़ ही रहा है, टाइम को ब्रोक तो कर दिए वो, लेकिन वहां पे कोई सुपर हीरो नहीं बचा। उनके विलेंस वहां पे है लेकिन सुपर हीरो कोई नहीं एग्जिस्ट करता है जो कि उन लोगों को बचाएगा। अब सुपर हीरो एग्जिस्ट नहीं करता है और उनके पास भी उनका पावर नहीं है वहां पास्ट में, तो क्या करेंगे अब वो। और एक चीज होता है अनोखा, उनको दूसरे बैरी भैया मिल जाते हैं जो कि रियल में एग्जिस्ट करते हैं पास्ट में। वो बोलते हैं तुमने मेरा फेस चुरा लिया, तुम मेरे हूबहू नकल कर रहे हो। तो फिर पता चलता है नहीं भाई दोनों वही है। अब यहाँ पे हीरो नहीं है, विलेंस हैं और आतंकी फैल रहा है, मार धाड़ चल रहा है, तो अब किसी को तो बुलाना पड़ेगा। तो बैरी भैया क्या दिमाग लगाते हैं क्या नहीं मेरे को नहीं पता, लेकिन हाँ पुराने वाले batman कहीं से आ जाते हैं। अब वो मूवी में पता चलेगा कैसे लाते हैं, लेकिन पुराने वाले batman आते हैं। लेकिन जो पुराने वाले जो batman है वो सुपर हीरो नहीं, उनके पास कोई सुपर पावर नहीं है अंदर से, वो तो खुद से अपना गैजेट बना के सुपर हीरो जैसा बिहेव करते हैं ना, तो वो तो एग्जिस्ट कर ही सकते हैं। क्यों? क्योंकि सुपर हीरो नहीं है ना यहाँ पे, लेकिन वो तो एग्जिस्ट कर सकते हैं। लेकिन एक और फिर अनोखी बात होती है कि यहाँ पे सुपर गर्ल आ जाती है। अब सुपर गर्ल कौन है यहाँ पे आपको पता होगा, सासा। अब सासा जी ने सुपर गर्ल का रोल प्ले किया है जिसका इसमें नाम है कारा।
अब वो कहाँ से एग्जिस्ट करती है? क्योंकि सुपर हीरो तो मैंने बोला नहीं है, लेकिन एग्जिस्ट कैसे करती है वो तो भैया मूवी में पता चलेगा। मूवी के लिए कुछ तो छोड़ेंगे, ट्रेलर में दिखा देंगे क्या सब। बहुत बहुत बेचैनी हो रही है तुमको जानने की। तो बस आ जाते हैं। अब जब batman का एंट्री होता है पुराने जमाने वाला, अब बता दूं मैं वो batman का नाम आपने सुना होगा, Michael Keaton. Michael Keaton भैया ने batman प्ले किया था रोल 1989 में, और दूसरा batman रिटर्न्स प्ले किया था 1992 में, जो कि बहुत ही दमदार मूवी थी। और वो इतने दिन के बाद आ रहे हैं, जब पास्ट में जाएगा तो पास्ट की चीजें दिखेंगे, पास्ट के लोग दिखेंगे ना, तो पास्ट में कौन था batman? हमारे वही भैया थे, और वो भैया थे batman, तो वही दिखेंगे ना, जो कि दिखते भी हैं। जब एंट्री होता है उनका तो उसके बाद फिर बोलते हैं ओ my god, are you seriously your, yes I am Batman. वो जो बोलता है उसके बाद एंट्री होता है स्टार्ट, मार धाड़ पूरा एक्शन एक्शन एक्शन, वो मजा आ जाता है, मतलब पैसा वसूल हो जाता है ट्रेलर में। पैसा दिए रहिए फिर भी फ्री का पैसा वसूल हो जाता है भाई, सोच रहे हो। उसके बाद फिर एक्शन एक्शन होता है, उसके बाद फिर जब वो लोग फंस जाते हैं तो बोलता है अब क्या करूं, बस सुपर गर्ल का एंट्री होता है, सबकी बैंड बजाती है, और उसके बाद फिर कुछ कॉमिक टाइमिंग भी है, कुछ एक्शन भी है, बहुत बढ़िया है, वीएफएक्स सब कुछ दमदार है। लेकिन सोचने की बात यह है कि वो पास्ट में आते हैं तो क्या अपनी मम्मी को बचा पाएंगे, अपने फैमिली को बचा पाएंगे? और अगर बचाएंगे तो क्या जो टाइमलाइन के साथ छेड़खानी हो रहा है, टाइमलाइन जो ब्रोक हो रहा है, टाइम जो ब्रोक हो रहा है, यूनिवर्स जो ब्रोक हो रहा है, वो क्या ठीक होगा? ये भी सोचने की बात है। तो वो क्या फैमिली का सेक्रीफाइस देंगे या टाइमलाइन का सेक्रीफाइस देंगे? दोनों में से एक तो सेक्रीफाइस देना पड़ेगा, क्योंकि कुछ चाहिए होता है तो कुछ खोना पड़ेगा, और कुछ खोने के लिए बहुत कुछ है यहाँ पे। पूरा यूनिवर्स क्या वो बर्बाद करना चाहेंगे, पूरा टाइमलाइन बर्बाद करना चाहेंगे? क्योंकि फ्यूचर पे भी तो अटैक होगा, फ्यूचर भी तो चेंज होगा, क्योंकि जो टाइमलाइन में एग्जिस्ट कर रहे हैं वहाँ क्यों रहना चाहते हैं? क्योंकि उसकी मम्मी वहाँ पे एग्जिस्ट करती है और वो पास्ट में रहना चाहते हैं। लेकिन क्या फ्यूचर पे भी तो इम्पैक्ट पड़ेगा, फ्यूचर पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा वही तो मूवी में दिखा रहा है। और वो कैसे कैसे बाउंस बैक करेगा, उसका टाइमलाइन जो बिगड़ा है वो कैसे बाउंस करेगा, सब कुछ दिखाएगा मूवी में, जो कि बहुत ही मजेदार है। मेरे को बहुत मजा आ रहा है, क्योंकि मैं मार्वल में देखा था लास्ट टाइम टाइम ट्रेवल जो मल्टी यूनिवर्स ऑफ the madness था, बहुत ही मजा आया था। लेकिन हम मूवी उस टाइप का नहीं बना पाया था, लेकिन इसमें लग रहा है कि हाँ डीसी इस बार फॉर्म में है और The Flash से पूरा रिबूट होगा डीसी, जो कि होना भी है। हमारे james gunn भैया ने बोला था ना कि डीसी के साथ रिबूट होगा, तो रिबूट होते हुए दिख भी रहा है कि यहाँ पे सारा बैक का चीज आ रहा है, पास्ट का सब, ben affleck का batman और उसके बाद फिर पुराने वाला batman, फिर नए नए सुपर गर्ल आ रही है, तो सब कुछ एकदम दमदार चल रहा है। रिबूट होगा यहाँ से डीसी, जो कि बहुत ही मजा आएगा मेरे को। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ पर्सनली इसके लिए कि बैरी भैया क्या करेंगे, अपने फैमिली को बचा पाएंगे या टाइमलाइन को पूरा बिगाड़ देंगे या सुपर हीरो वापस ला पाएंगे, सब कुछ देखने के लिए मैं बहुत एक्साइटेड हूँ The Flash के लिए। आप एक्साइटेड हो कि नहीं मुझे कमेंट में बताओ, और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो। अब तो अमीर बना दो, बहुत गरीब हो यार, बना दो बना दो। चलिए चलता हूँ।